नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी महत्वपूर्ण सूचनाएं प्रदान की जाती हैं। उसी क्रम में आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इस साल आने वाली नई भर्तियों की, 40,000 नई भर्तियों की। असल में आज पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड ने एक नोटिस जारी किया है दरोगा भर्ती के परिणाम के बाद, और उसमें ये भी बताया है कि इस साल कौन कौन सी पुलिस विभाग से भर्तियां आने वाली हैं। विस्तृत नोटिस है और इस नोटिस में यह भी बताया गया है कि बीएससी वाले कितने छात्र चयनित हुए हैं, बीए वाले कितने छात्र चयनित हुए हैं, बीटेक वाले कितने छात्र चयनित हुए हैं, बीकॉम वाले कितने छात्र दरोगा बने हैं, आज किस जिले से कितने छात्र दरोगा बने हैं, ये भी आज उस नोटिस में घोषित किया गया है, जिसे आप लोगों को यहाँ पर देखना चाहिए। और उत्तर प्रदेश शासन ने ये जताने की कोशिश किया है कि जो पहले आरोप लगते थे कि कुछ खास जिलों से दरोगा भर्ती या कोई भी नौकरी हो वहाँ के लोग चयनित होते थे, ये बातें आती थी निकल करके, और उसी को दूर करने के लिए सरकार ने सफाई देने के लिए ये नोटिस जारी किया है। इस नोटिस में बहुत सारी अच्छी बातें भी हैं, जैसे नई भर्ती के बारे में भी जानकारी दी गई है, और इसमें यह भी बताया गया है कि इसका जो कट ऑफ है वो कितना गया है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, इसके बारे में पहले ही वीडियो बना चुका हूँ SC, ST और OBC की। और उसके बाद में यहाँ पर यह भी बताया गया कि किस साल के कितने छात्र चयनित हुए हैं। 21 साल उम्र के जो है 835 छात्र चयनित हुए हैं, 22 साल की उम्र के 1270, 23 साल की उम्र वाले 1533, 24 साल की उम्र वाले 1445, 26 साल की उम्र वाले 1100। ये सब पूरा लिस्ट यहाँ पे आप लोग देख लें। और चूंकि सामान्य वर्ग के जो छात्र होते हैं उनकी जो अधिकतम एज होती है वो 28 साल ही होती है, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और इसलिए 28 वर्ष के जो लोग हैं वो 382 हैं। इस नोटिस में यह भी बता दिया गया है कि भूतपूर्व सैनिक 375 चयनित हुए हैं। यहाँ पर देख सकते हैं सबसे ज़्यादा जो छात्र चयनित हुए हैं वो बीएससी वाले जो छात्र हैं वो चयनित हुए हैं। और यहाँ पर ये देखिए लिखा हुआ है, और वैसे बीएससी तो उन्होंने लिखा या नहीं लिखा, बीएससी बायो वाले या मैथ वाले, ज़्यादातर मैथ वाले छात्र ही हुए होंगे। और यहाँ पर बीए छात्र 2254, बीटेक वाले 1477, बीकॉम वाले 380, बीसीए वाले इतने, और अदर 66, बीबीए के 43 और एलएलबी के भी जो 4 छात्र हैं वो चयनित हो गए हैं। और इसमें यहाँ पर यह भी बताया गया कि उत्तर प्रदेश से कितने छात्र चयनित हुए हैं और बाहरी जो राज्य हैं वहाँ के कितने छात्र चयनित हुए हैं। अलग अलग राज्यों का जो डाटा है वो दिया गया है। और यहाँ पर उत्तर प्रदेश के 9007 और मध्य प्रदेश के 197 छात्र चयनित हुए हैं, बिहार के भी 172 छात्र चयनित हुए, दिल्ली के भी 43, राजस्थान के 39, हरियाणा के 31, उत्तराखंड के 21, झारखंड के 15, वेस्ट बंगाल के 4, छत्तीसगढ़ के 2 छात्र महाराष्ट्र का 1, हिमाचल का 1, दादर नगर हवेली का भी 1 और ग्रांड टोटल 9534, यानी कि लगभग 525 छात्र, 26 छात्र जो हैं वो दूसरे राज्यों के जो है चयनित हुए हैं। क्योंकि उत्तर प्रदेश में सभी राज्यों के जो छात्र हैं वो आवेदन कर सकते हैं और हालांकि बहुत सारे राज्यों ने इस पर रोक लगाई है। यहाँ पर मंडल के बारे में भी बताया गया है कि किस जिले से कितने छात्र चयनित हुए हैं। मैं आने वाली भर्ती के बारे में भी बताऊंगा, चूंकि नोटिस में आने वाली भर्ती के बारे में भी जानकारी दे दी गई है। आप लोग वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब भी कर लें, ताकि सबसे पहले आप लोगों को और ऑथेंटिक न्यूज़ मिलती रहे। आगरा मंडल की बात करें तो आगरा मंडल से सबसे ज़्यादा जो है 940 चयनित हुए हैं और आगरा मंडल में प्रॉपर आगरा से सबसे ज़्यादा 398 और फिर बाद में मथुरा में 297। अलीगढ़ के बारे में भी जानकारी दी गई, आप लोग देख लें। यहाँ पर सबसे ज़्यादा यहाँ पर आगरा मंडल है, फिर अलीगढ़, बहुत सारे जो जिले हैं लगातार मंडल आप लोग देख सकते हैं। ये चित्रकूट धाम मंडल से केवल 185 छात्र चयनित हुए, जिसमें चित्रकूट में सबसे कम 18 विद्यार्थी चयनित हुए, बांदा का 58, हमीरपुर से 63 छात्र चयनित हुए। पूरी की पूरी जो लिस्ट है वो आप ये लोग यहाँ पर देख सकते हैं। नीचे यहाँ पर नई भर्ती के बारे में भी बता दिया गया है। जिन छात्रों का चयन नहीं हुआ वो मेहनत करें, उनके लिए जो नई भर्ती की प्रक्रिया वो शुरू हो चुकी है। लिखा है, उत्तर उल्लेखनीय है कि उत्तर प्रदेश शासन के निर्देशानुसार उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड द्वारा नए अधियाचन के 829 पदों के सापेक्ष उप निरीक्षक नागरिक पुलिस की सीधी भर्ती की जो प्रक्रिया है वो प्रारंभ कर दी गई है। इसके अतिरिक्त उत्तर प्रदेश पुलिस के अंतर्गत लिपिकीय संवर्ग के 1329 पदों के सापेक्ष चयन हेतु ऑनलाइन परीक्षा का परिणाम भी घोषित हो चुका है। अभिलेखों का यानी कि डीवी की जो कार्रवाई पूरी हो चुकी है और इनका जो है टंकण और आशु लेखन की परीक्षा संपन्न करा करके 3 महीने में इनका जो परिणाम वो जारी कर दिया जाएगा। नई भर्ती के बारे में भी जानकारी दी गई है कि माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देशानुसार उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड लखनऊ द्वारा उत्तर प्रदेश पुलिस के अधीन विभिन्न प्रकार के पदों पर 40,000 पदों पर भर्ती होनी है। बहुत बड़ी भर्ती है और पदों के सापेक्ष चयन की प्रक्रिया प्रारंभ कर दी गई है और जो विभिन्न स्तरों पर प्रचलित है, यानी कभी किसी के टेंडर की प्रक्रिया चल रही है, किसी की कोई प्रक्रिया चल रही है, तो वो प्रक्रिया प्रचलित है। नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश पुलिस में रेडियो शाखा के अंतर्गत 2430 पदों के सापेक्ष चयन हेतु शीघ्र ही लिखित परीक्षा आयोजित करके अभ्यर्थियों को चयनित किए जाने का निश्चय किया गया है। नीचे और भर्तियों के बारे में जानकारी दी गई है, जैसे यहाँ पर देखिए लिखा है, उत्तर प्रदेश पुलिस में कंप्यूटर ऑपरेटर के 693 आरक्षी नागरिक पुलिस समकक्ष पदों के लिए 26,282 पदों पर भर्ती होनी है। आरक्षी पीएससी के 8,540 और जेल वार्डर के 1582 पदों और अन्य पदों के लिए भर्ती के संबंध में अधियाचन पुलिस भर्ती बोर्ड को प्राप्त हो चुका है। तो आप यहाँ से अगर जोड़ेंगे आप लोग यहाँ पर 26,000 ये भर्ती हो गई और 8,000 ये भर्ती हो गई, लगभग यहाँ पर आप लोग इसको जोड़ सकते हैं कि 37-38,000 तो केवल यही भर्ती हो जाती है। और उसके बाद में ये जो और भी यहाँ पर अन्य पदों के बारे में जानकारी दी गई है, अन्य पद को जोड़ लेंगे तो लगभग 40,000 जो पदों की जो भर्ती की जो प्रक्रिया है वो चल रही है। दरोगा भर्ती की जो प्रक्रिया है वो अलग से चल चुकी तो वो गई है। और छात्रों का ये भी कहना है कि ये जो कुछ भी दिखाया गया, जो भी छात्र पकड़े गए, जो भी चीज़ें थी, ये सरकार केवल औपचारिकता कर रही थी कि जो छात्र आंदोलन है वो कमज़ोर हो जाए और सरकार किसी तरीके से भर्ती को करवा ले, यानी भर्ती को कंप्लीट करवा दे, और वो सब कुछ औपचारिकता था। भ्रष्टाचार इस भर्ती में बहुत हुआ है, जिसकी वजह से कट ऑफ ज़्यादा गया है। बहुत सारे जो छात्र थे जो अपना चयन निश्चित मान रहे थे, वे सभी अभ्यर्थी इस भर्ती से बाहर हो गए हैं, जिसकी कोई उम्मीद भी, कोई भी विद्यार्थी ऐसी उम्मीद नहीं कर रहा था कि उसका जो चयन है वो नहीं हो पाएगा। हालांकि इस भर्ती के दो मुकदमे चल रहे हैं, एक इलाहाबाद में चल रहा है प्रयागराज में, और एक इलाहाबाद हाईकोर्ट की जो लखनऊ खंडपीठ है, एक केस वहां पर चल रहा है। और ये जो निर्णय जारी हुआ है ये हाईकोर्ट के अधीन निर्णय है और इस पर हाईकोर्ट को फैसला लेना है कि आगे क्या होगा, और इसी आनन फानन में ये परिणाम जारी किया गया है। और हालांकि इस नोटिस में तो ये बताया गया है कि ये देखिए लिखा हुआ है कि 12 लाख से अधिक विद्यार्थी थे, अलग अलग पालियों में परीक्षा हुई थी, इसीलिए संगत सेवा नियमावली में निहित प्रावधानों के अनुसार अंकों को जो है प्रसामान्यीकरण किया गया, यानी कि जो नॉर्मलाइजेशन है वो उसको अपनाया गया है। इक्वी परसेंटाइल मेथड को अपनाया गया है। इक्वी परसेंटाइल मेथड यानी किसी विद्यार्थी के नंबर कम हुए हैं तो किसी विद्यार्थी के नंबर घटे हैं, लेकिन अभी तक ऐसा कोई भी विद्यार्थी नहीं मिला है जिसने ये बताया कि मेरा नंबर जो है वो बढ़ा है और मैंने सोचा नहीं था कि मेरा चयन हो जाएगा। ज़्यादातर विद्यार्थियों को ये कहना है कि जो नॉर्मलाइजेशन है वो नहीं हुआ है। खैर, आज की नोटिस में ये जानकारी अच्छी लगी कि आखिरकार जो आने वाली भर्तियों के बारे में है वो बोर्ड ने जानकारी दी है और विद्यार्थी जो है इसकी तैयारी करना अभी से शुरू कर दें। ये हो गया आज का वीडियो। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।